हेलो एवरीवन, क्या हाल है आपके? तो हम लोग लास्ट क्लास में TCS का रेट देख रहे थे, तो कुछ और कलेक्शंस हैं जिसपे हमें TCS लेना है, तो आइए उसे चेक करते हैं। Amount collected by authorised dealer of rupees 7 lakh और more. Who is authorised dealer? Authorised dealer उसे कहते हैं जो फॉरेक्स में डील करता है, जो करेंसीज को कन्वर्ट करता है। मतलब आप उसे इंडियन रुपी दीजिए तो वो डॉलर बना देगा, ये डॉलर को इंडियन करेंसी बना देगा। और ये लोग क्या करते हैं, रेमिटेंसेस का भी काम करते हैं। मतलब अगर मुझे विदेश पैसा पहुंचवाना है, ठीक है, मेरा बच्चा पढ़ाई कर रहा है, ठीक है, तो मैं चाहता हूं कि विदेश में पैसा पहुंच जाए, या मेरे परिवार का कोई विदेश में इलाज करा रहा है, मुझे विदेश पैसा पहुंचवाना है, तो किसके थ्रू होगा? ये जो Authorised Dealer है इनके थ्रू आप पैसा भिजवा सकते हैं, राइट। तो ये जब पैसे आपसे कलेक्ट करेंगे ना पेमेंट बाहर भेजने के लिए, तो आपसे TCS भी लेंगे। अब गवर्नमेंट ये जानना चाहती है कि जो लोग विदेश पैसा भेज रहे हैं उनकी जानकारी मिल जाए हमको, ठीक है, क्योंकि बड़े सारे गरीब हमारे देश में ऐसे होंगे जो बोलेंगे कि हम कितना कमाते हैं, 3 लाख भी नहीं कमाते हैं, सरकार को ऐसे बोलेंगे, और विदेश में भेजे 20 लाख रुपया अपने बच्चे की पढ़ाई का। अब बात समझ रहे हैं? तो गवर्नमेंट चाहती है ये लोग भी रिकॉर्ड पे आए, पता तो चले। तो अब वो जो Authorised Dealer है, मतलब इसको हम आम बोलचाल की भाषा में ना मनी चेंजर बोलते हैं, ठीक है, जैसे आप आम बोलचाल की भाषा में किसी से पूछेंगे तो वो, वो बताएगा मनी चेंजर इनको बोला जाता है। तो मनी चेंजर जब आपसे पैसा लेगा, जब आप देंगे उसको 20 लाख रुपया, ये विदेश में मेरे बच्चे की पढ़ाई के लिए भेज दो, तो वो 20 लाख रुपए के ऊपर TCS भी लेगा। और जब TCS लेगा तो आपकी रिपोर्टिंग करेगा, TCS की रिटर्न फाइल करेगा, उसमें रिपोर्ट करेगा। और जब उसमें रिपोर्ट करेगा तो फिर क्या होगा, जल्दी बताइए, जब उसको रिपोर्ट करेगा तो फिर उस पर क्या होगा, गवर्नमेंट को इंफॉर्मेशन मिल जाएगी कि भाई इसने विदेश में इतना पैसा भेजा है। अकॉर्डिंगली वो अपने Income Tax return से चेक करेंगे कि भाई आपकी रिटर्न ये जस्टिफाई करती है कि नहीं, नहीं जस्टिफाई करेगी आपको नोटिस आएँगी। Understood everyone? तो amount collected by authorised dealer of rupees 7 lakh और more in a financial year for remittances out of India, 7 lakh रुपया या उससे ज्यादा का रेमिटेंस कर रहे हो out of India from a buyer under liberalised remittance scheme of RBI. Buyer से पैसा लेके आप विदेश में भेज रहे हो, लेकिन कितना पैसा भेज रहे हो, liberalised remittance scheme of RBI. Actually एक सर्टेन लिमिट दी गई है आरबीआई के द्वारा कि इसके अंतर्गत लिबरल पॉलिसी है, मतलब बहुत आराम से आप भेज लीजिए एक सर्टेन अमाउंट के ऊपर, तो आरबीआई की परमिशन भी लगती है, राइट।
तो liberalised remittance scheme of RBI, तो परमिशन लगती है तो वो, ए, परमिशन लगती है तो कुछ पेमेंट परमिशन के साथ होगी, कुछ पेमेंट बिना परमिशन के होगी। मतलब एक अमाउंट तक तो परमिशन चाहिए ही नहीं और एक अमाउंट के ऊपर परमिशन चाहिए। तो आपको इससे वैसे सच पूछिए तो मतलब नहीं है, आप सीधे ऐसे समझिए, authorised dealer making any payment outside India for which the authorised dealer is collecting some money from you, क्योंकि आपको भिजवाना है विदेश में पैसा, तो वो आपसे TCS लेगा, ठीक है। कितना TCS लेगा ये एक थोड़ा सा डिटेल तरीके से मैं आपको लिखवाना चाहता हूं, प्लीज लिखिएगा। एट्थ पॉइंट के अंदर ही पॉइंट सब पॉइंट वन, अगर ये है for the purpose of education, आप विदेश पैसा क्यों भेज रहे हो? For the purpose of education, अपने बच्चे की पढ़ाई के लिए भेज रहे हो या किसी के भी पढ़ाई के लिए, for the purpose of education, तो 5% होगा इन एक्सेस ऑफ 7 लाख। ये बात समझना जरूरी है। आप कहीं भी TCS अगर आप पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो TCS किस पे कलेक्ट कर रहे हैं? हम कंप्लीट अमाउंट पे TCS कलेक्ट कर रहे थे ना, ठीक है। जैसे कार पे आपने पढ़ा कि TCS कलेक्ट करना है, 12 लाख की कार है, 10 लाख के रुपए के ऊपर की कार पे TCS कलेक्ट करना है, तो 12 लाख पे की कार पे TCS कलेक्ट करना है, लेकिन 12 लाख पे करना है कि 2 लाख पे? तो 12 लाख पे करना है, ठीक है, 12 लाख पे फुल अमाउंट पे TCS कलेक्ट करना है। यहां पे कुछ अलग बात है, इसीलिए मैं बहुत अच्छे से लिखवा रहा हूं, राइट, कि for the purpose of education 5% in excess of 7 lakh, यानी अगर हम विदेश में मान लीजिए 10 लाख रुपए पढ़ाई के लिए भेज रहे हैं तो 3 लाख रुपए का 5% TCS लेगा वो, 10 लाख का नहीं लेगा, 3 लाख का 5% लेगा। और 5 लाख के अंदर है तो कुछ, 7 लाख के अंदर है तो कुछ लेगा ही नहीं। For the purpose of education out of education loan taken, out of education loan obtained, हमने अपने बच्चे की पढ़ाई के लिए लोन लिया है, लोन लेके पैसा लिए है, अब उसको विदेश भेज रहे हैं पढ़ाई के लिए, तो इतना इतना TCS लेना गलत हो जाएगा। बेचारा कोई बहुत अमीर आदमी नहीं है, ठीक है, लोन लेके विदेश में बच्चे को पढ़ा रहा है, तो सरकार कह रही है यहाँ पे कम TCS लेना है, 0.5% ले लो बस, ताकि रिकॉर्ड पे आ जाए वो भी। 0.5% in excess of rupees 7 lakh. जो बंदा विदेश में पैसा भिजवा रहा है, लोन लिया है अगर वो, तो जो Authorised Dealer है वो कितना टीडीएस काटेगा, अ, कितना TCS कलेक्ट करेगा? 0.5% of the amount exceeding 7 lakh. जैसे हम, मैं अपने बच्चे की पढ़ाई के लिए, अ, लोन लिया हूं और मैं एक Authorised Dealer को 10 लाख रुपए दे रहा हूं कि विदेश में ये पैसा भिजवा दो, तो वो मुझसे 3 लाख रुपए का 0.5% TCS लेगा। नेक्स्ट बात, फॉर एनी अदर पर्पस।
For any other purpose this is 20% in excess of rupees 7 lakh. देखिए अगर पढ़ाई के अलावा किसी के लिए भेज रहे हैं ना, तब अब गवर्नमेंट कह रही है थोड़ा ज्यादा लेंगे, 20% लेंगे, ठीक है। हाँ, यहाँ पे थोड़ा इमोशनल मत होइएगा, अगर इलाज के लिए भी पैसा बाहर भेज रहे हैं तो 20% लगता है, 20% TCS लिया जाता है, 7 लाख रुपए के ऊपर जितना है इतना TCS कलेक्ट होता है। अच्छा, आ, थोड़ा सा यहाँ पे एक बात और भी आपको ध्यान देनी होगी कि ये जो 20% का अमाउंट है ये 5% ही है टिल 30/9/23, 30/9/23 तक की अगर पेमेंट है, ठीक है, मतलब 30/9/2023 तक पांच ही परसेंट TCS था, उसके बाद से 1 अक्टूबर 2023 के बाद से 20% TCS है। तो लेकिन आपको ये दोनों ही अमाउंट का ध्यान रखना पड़ेगा, दोनों परसेंटेज का, राइट। एग्जाम्पल करा दें क्या, लिखिए 7 लाख रुपए के ऊपर कितना है, 3 लाख रुपए है, तो 3 लाख रुपए का 20%। ध्यान दीजिएगा ये 30/9/23 के बाद की डेट है, इसलिए 20% लग रहा है। तो 3 लाख का 20% 60,000 रुपये हो जाएगा। अच्छा, सपोज ये डेट होती, सपोज ये डेट होती 20/9/23, तब क्या हो जाता TCS, तब TCS हो जाता 3 लाख रुपया का 5% यानी 15,000 रुपया। I hope ज़्यादा नहीं समझाने की जरूरत है, आप समझ गए होंगे, ठीक है। यहाँ पे इसको काट दीजिए, रेफर नोट्स लिख दीजिए। Nine, the sale of overseas tour programme package.
जो लोग overseas tour programme package बेचते हैं, ठीक है, उसके लिए पैसा कलेक्ट करते हैं, मतलब आप स्विट्जरलैंड का ट्रिप खरीद रहे हो, स्विट्जरलैंड ट्रिप खरीद रहे हो आप, तो आपको ये जो ट्रेवल कंपनी है ये आपसे क्या करेगी, आपसे TCS भी कलेक्ट करेगी। और कितना TCS कलेक्ट करती है, आइए लिखवा दें, ये नाइन्थ पॉइंट के लिए लिखवा रहे हैं या यहीं पे लिखवा दें, five percent up to rupee seven lakh and twenty percent above rupee seven lakh. इसका मतलब क्या हुआ? अच्छा, और तीस नौ तक ये पूरा पांच परसेंट था, ठीक है, या ये है फ्रॉम एक दस तेईस और टिल तीस नौ तेईस तक क्या था, फाइव परसेंट, बस, मतलब पूरे अमाउंट पे पांच परसेंट। कराएं इसको भी, मान लीजिए आप टूर पैकेज खरीद रहे हो, example tour package, foreign tour package, rupee, foreign tour package होना चाहिए, डोमेस्टिक टूर पैकेज पे नहीं है, फॉरेन टूर पैकेज पे है। गवर्नमेंट यही तो जानना चाहिए, विदेश घूमने वाले लोगों को जरा जाने तो भाई, क्योंकि बहुत सारे गरीब लोग विदेश घूमते हैं, ठीक है, सरकार को बोलते हैं कि हम कमाते कितना है, तीन लाख से कम, और विदेश का टूर पैकेज खरीदते हैं दस दस लाख रुपया का। सरकार कह रही है ऐसे गरीबों का थोड़ा हमको जानकारी चाहिए, ठीक है, जो तीन लाख कमाते नहीं है लेकिन दस लाख रुपए का विदेश का टूर करके आते हैं। फॉरेन टूर पैकेज रुपये कितना रखें, मान लीजिए आठ लाख रुपए का टूर पैकेज है, तो इसका TCS कितना होगा, इसका TCS बनेगा पाँच लाख रुपया का, और ये डेट कौन सी थी, ऑन एक फरवरी दो हज़ार चौबीस को, तो पाँच लाख रुपया का बनेगा, अरे पाँच लाख बोल रहे, सात लाख, सॉरी, सात लाख का कितना हो जाएगा, पाँच परसेंट प्लस एक लाख का बीस परसेंट, पैंतीस हजार और बीस हजार, पचपन हजार, ठीक है। मजा आ रहा है ना?
अब ये देखिए tenth, sale of goods exceeding rupee 50 lakh to a buyer in a year by a seller whose turnover exceeds 10 crore in the preceding financial year. क्या आपने सेक्शन 194 क्यू याद है? पहले तो आपको ये पूछेंगे। तो उसमें ये बोला गया था कि अगर आप किसी से गुड्स खरीदते हैं तो बायर क्या करेगा, टीडीएस काट के पेमेंट करेगा 0.1% की। 50 लाख रुपए से ऊपर का माल खरीदते हैं, बेसिकली आप 50 लाख रुपए से अगर ऊपर की पेमेंट करते हैं तो क्योंकि पेमेंट करते जाएँगे तब टीडीएस आप, आपको क्या करना पड़ता है, टीडीएस काटना पड़ता है। 50 लाख रुपए से ऊपर की टीडीएस पेमेंट आप करते हैं तो आपको टीडीएस काटना पड़ेगा 0.1%। कौन ये टीडीएस काट रहा था? बायर। लेकिन अगर बायर का टर्नओवर दस लाख रुपए, दस करोड़ रुपए से कम है प्रीसीडिंग ईयर में, तो, तो सेलर को कह रहा है कि तुम क्या करो, 0.1% TCS कलेक्ट कर लो। <laughs> आप नहीं समझ पा रहे हैं, मैं समझाता हूं। ये रहा बायर और ये है सेलर, ठीक है। ये जो बायर है, गवर्नमेंट कह रही थी कि तुम इसको गुड्स की पेमेंट कर रहे हो, पेमेंट फॉर गुड्स कर रहे हो, पेमेंट फॉर गुड्स कर रहे हो, आपने कहा हाँ। तो सरकार ने कहा 0.1% TCS टीडीएस काट लो, 0.1% टीडीएस काट लो अंडर सेक्शन 194 क्यू। लेकिन ये कौन सा बायर है जिसका टर्नओवर प्रीसीडिंग ईयर में 10 करोड़ से ज्यादा है, ठीक है, प्रीसीडिंग ईयर टर्नओवर ग्रेटर 10 करोड़, क्योंकि किसी को भी टीडीएस काटने को थोड़ी ना कह रही है गवर्नमेंट। 194 क्यू में कह रही है 10 करोड़ रुपए से ऊपर का टर्नओवर है तो आप टीडीएस काट लीजिए, ठीक है। यही पढ़ा था आपने, मैं दिखाऊं क्या आपको, देखेंगे आप, आओ, नहीं मानोगे तो आओ। 194 क्यू ये रहा, ये रहा देखो, payment to buyer whose turnover exceeds last financial year exceeds 10 crore. वो बायर जिसका टर्नओवर 10 करोड़ से ज्यादा है, अगर वो पेमेंट करता है फॉर परचेज ऑफ गुड्स 50 लाख से ऊपर, तो 0.1% ऑफ the sum exceeding 50 lakh TDS काटेगा, 0.1% टीडीएस काटेगा 50 लाख रुपए से ऊपर की पेमेंट पे। 50 लाख रुपए तक जब तक 10 लाख किया, 20 लाख किया, 30 लाख, एग्जाम्पल भी किए थे, जाके रेफर कर लेना, ठीक है। जैसे ही 50 लाख एक्सीड हुआ तो 50 लाख रुपए के ऊपर जितना एक्सीड हुआ 0.1% टीडीएस काटना शुरू कर दिया पेमेंट में, ठीक है। लेकिन अगर बायर का टर्नओवर नहीं है 10 करोड़ से ज्यादा, तब बायर है, अब ये सेलर है, ठीक है। तो बायर का टर्नओवर नहीं ज्यादा है, लेकिन सेलर का टर्नओवर अगर ज्यादा है, प्रीसीडिंग ईयर का टर्नओवर है ग्रेटर टेन करोड़, ठीक है, तो सेलर क्या करेगा, बायर से TCS कलेक्ट करेगा, कलेक्ट करेगा TCS, मतलब बायर सेलर को क्या पे करेगा, पेमेंट देगा, जो गुड्स की है payment for goods plus TCS देगा, एक्स्ट्रा पैसा देगा। भाई सेलर अब बड़ा आदमी है ना, तो सेलर हिसाब किताब रख लेगा, वो उससे TCS कलेक्ट करेगा, ठीक है। तो बायर TCS क्लेम करेगा, और यहां ऊपर वाले में क्या था, सेलर का टीडीएस कटा है तो सेलर टीडीएस क्लेम कर लेगा। फिर अब आपके मन में प्रश्न आएगा कि सर दोनों का टर्नओवर दस करोड़ से ज्यादा है तो कौन सी बात प्रिवेल करेगी। वही बात यहां पे लिख रहा है कि 194 Q will prevail. TDS TCS दोनों की अगर लड़ाई हो जाए तो जीतेगा कौन, 194 Q, overrules this provision, ठीक है। ये पता है ये वाली बात का सेक्शन क्या है, TCS का सेक्शन यहाँ पे है सेक्शन 206 C one H, मुझे खुद नहीं याद है, देख के लिख रहा हूं मैं भी, कितना कॉम्प्लिकेट, 206 C one H. तो अगर 206 C one H भी लग सकता है, क्यू भी लग सकता है, तो 194 क्यू लगेगा, ठीक है। 206 C one H नहीं लगेगा अगर दोनों लग सकता है तो। मैं एग्जांपल कराता हूं आपको, मैं जानता हूं आपको एग्जांपल चाहिए। Last year turnover of seller, यहां लिखिए last year turnover of buyer, ठीक है। Purchase oblique sale of goods कितने का हुआ है, purchase oblique sale of goods, मतलब बायर परचेज करेगा सेलर सेल करेगा, तो टीडीएस ऑब्लिक TCS क्या एप्लीकेबल है आप बताएंगे, ठीक है। सेलर का टर्नओवर नौ करोड़ है लास्ट ईयर का, बायर का भी टर्नओवर नौ करोड़ रुपया है, साठ लाख रुपए की खरीदारी हुई है, पचास लाख रुपए से ऊपर पे ही टीडीएस TCS लग रहा था, यहां लगेगा यहां नहीं लगेगा। अरे बायर जो है वो टीडीएस काटता है, बायर टीडीएस काटता है कब, जब उसका टर्नओवर दस करोड़ से ज्यादा है, और सेलर TCS लेता है जब उसका टर्नओवर दस करोड़ से ज्यादा है पिछले साल। तो या तो किसी का भी नहीं है तो ये गुड्स वाले पे नहीं लगेगा। एक्चुअल में सच पूछिए तो जब भी कोई पेमेंट हो रही थी ना, जो पाने वाले के लिए इनकम थी, टीडीएस का प्रोविजन बना ही उसके लिए था। ये तो गवर्नमेंट बाद में अभी गुड्स का घुसा दी है, ये बहुत नया नया प्रोविजन है।
तो लेकिन सबको काटने को नहीं कह रही है ये आफत, जहां पे ज्यादा टर्नओवर हो रहा है ना वहीं पे काटने को कह रही है। अच्छा, अगर सेलर का टर्नओवर 12 करोड़ है और बायर का भी टर्नओवर 12 करोड़, दोनों का टर्नओवर ज्यादा है 10-10 करोड़ से, तो बायर टीडीएस काटेगा, सेलर TCS लेगा नहीं, बायर टीडीएस काटेगा। 194 क्यू जो है वो प्रीवेल करेगा। अगर दोनों लग रहा है ना तो 194 क्यू जीतेगा, यही लॉ बता रहा है, ठीक है। तो 194 क्यू लगेगा, ठीक है, टीडीएस आएगा। अच्छा, 12 करोड़ टर्नओवर है, 12 करोड़ टर्नओवर है और 40 लाख रुपया। अब बताइए 40 लाख रुपए का, तो 40 लाख रुपए पे तो लगता ही नहीं ना है, 50 लाख रुपए के ऊपर की पेमेंट हो रही होगी तब जाके टीडीएस TCS आएगा, कुछ भी अगर हो रहा है तो। तो यहाँ है ही नहीं एप्लीकेबल। यहाँ 9 करोड़ का टर्नओवर है, यहाँ 12 करोड़ का टर्नओवर है, 60 लाख रुपए का परचेज ऑब्लिक सेल हुआ है, तो बायर का टर्नओवर ज्यादा है ना 10 करोड़ से, तो बायर टीडीएस काट लेगा, यहाँ टीडीएस आएगा 194 क्यू में। बताइए, अगर सेलर का टर्नओवर 12 करोड़ है, इसका टर्नओवर 9 करोड़ रुपया है, 60 लाख रुपए की खरीद बिक्री हुई है, तो सेलर का टर्नओवर ज्यादा है, बायर तो छोटा आदमी है भाई कंपैरेटिवली, तो गवर्नमेंट कहेगी सेलर को तुम TCS ले लिया करो, TCS ले लेगा ये 206C(1H में। अच्छा, ये मैंने क्यों लिखवा दिया, क्योंकि एग्जाम में कहीं ऐसा ना क्वेश्चन आ जाए, क्योंकि ये एक लड़ाई है ना टीडीएस TCS की, अगर इसका क्वेश्चन आएगा तो ऐसे भी आ सकता है कि वेदर सेक्शन 194 क्यू और सेक्शन 206C(1H will prevail, buyer seller का टर्नओवर देखे तो मेरे मन में एक डर था ऐसा, अदरवाइज मैं ये TCS वाला सेक्शन नहीं याद कराता, लेकिन अब सिंस एक डर मेरे मन में है कि कहीं ये इस तरीके से ना पूछ ले rather than writing TDS TCS, तो इसलिए आप ये वाला सेक्शन याद कर लेना 206C(1H। लिखने को तो नहीं कहेगा कहीं, आपको लिखने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन अगर ये सेक्शन लिखा आ जाए तो आप पहचान जाना कि कौन सा TCS है, बस ये रिक्वेस्ट है आपसे। सेक्शन याद करने को नहीं कह रहे हैं TCS का, टीडीएस का ही सारे सेक्शन याद रखने हैं। TCS में ये वाला सेक्शन इसलिए लिख दिया कि अगर लिख के आ जाए तो आप पहचान लेना कम से कम, ठीक है। नोट देखिए इसके नीचे, For transaction without quoting PAN, TCS shall be collected at twice the rate of 5% whichever is higher. अब इसका क्या मतलब है? मान लीजिए TCS का रेट 1% है और सामने वाले ने पैन नहीं दिया, तो मैं TCS कितना कलेक्ट करूं? 1% का दुगना होता है 2% और 5% विचेवर इज हायर, तो 5% कलेक्ट करूंगा।
यानी आप एक तरीके से समझ लीजिए तो मिनिमम पाँच परसेंट हो गया। अगर कहीं TCS ज्यादा है, कहीं TCS ज्यादा है, हाँ एक जगह है टेंडू लीव्स में TCS पाँच परसेंट का है, टेंडू लीव्स में TCS पाँच परसेंट का है तो उसमें पाँच का दुगना दस परसेंट हुआ, और पाँच परसेंट विच एवर है तो दस परसेंट लिया जाए। अब बाकी सब जगह पे तो पाँच परसेंट हो जाएगा क्योंकि सब जगह डबल करने के बाद भी पाँच ही परसेंट ज्यादा है, तो मिनिमम पाँच परसेंट तो आपको देना पड़ गया TCS, ऐसे समझ लिया। अगर टी आप आ, आ, पैन नहीं देते हैं तो मिनिमम पाँच परसेंट TCS हो गया। हम इसको यहाँ लिख दें मिनिमम फाइव परसेंट हो गया, ज्यादा भी हो सकता है। टेंडू लीव में दस परसेंट हो जाएगा, टेंडू लीव्स में दस परसेंट हो जाएगा, नहीं बाकी में मिनिमम पाँच परसेंट हो गया, बाकी में पाँच परसेंट हो गया। फिर मिनिमम वर्ड हटा दें क्योंकि अब अलग से लिख दिया ना, टेंडू का दस है, बाकी का पाँच परसेंट हो जाएगा अगर आप पैन नहीं देते हो तो। सरचार्ज और सेस भी लेना है क्या TCS के साथ? नहीं। Surcharge and cess applicable if the purchaser is a foreign company and the amount is subject to TCS exceeds 1 crore. कह रहा है फॉरेन कंपनी से अगर TCS आप ले रहे हैं तो आप सरचार्ज लेंगे अगर TCS एक करोड़ से ज्यादा का है। अगर एक करोड़ से ज्यादा का TCS अमाउंट है तो जो आप कलेक्ट कर रहे हैं ना वही एक करोड़ से ज्यादा का हो गया, सिर्फ TCS मात्र एक करोड़ से ज्यादा का हो गया, तब उस पर सरचार्ज लेंगे आप, नहीं तो नहीं लेंगे। छोड़ दीजिए, ये सब फॉरेन कंपनी वंपनी का आता नहीं है, you may ignore it even. तीसरी बात, every seller shall at the time of debiting the amount through the account of the buyer और at the time of receipt whichever is earlier collects on the buyer a sum equal to the following percentage of the purchase price as income tax. वही जैसा कॉन्सेप्ट है हमारे अकाउंटिंग का, accrual of receipt whichever is earlier, हम सामने वाले का रिसीवेबल दिखा दें एंट्री और रिसीव्ड विचेवर इज अर्लियर। अब ऐसे कर लीजिए कि TCS कलेक्टेड ऑन, यहां लिखते हैं TCS collected on receivable और रिसीव्ड विचेवर इज अर्लियर। जैसे एग्जाम्पल से समझाते हैं कि मान लीजिए टेंडर भरवाया गया रेलवे की पार्किंग का, ठीक है, किसी का टेंडर खुल गया कि भाई उसको पांच करोड़ रुपए देने हैं, तो मैंने आज अनाउंस किया कि सो एंड सो कंपनी का टेंडर खुलता है पांच करोड़ रुपए, तो अब रेलवे अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट में पांच करोड़ रुपए रिसीवेबल दिखा देगी उस पार्टी का, TCS अभी ले लेगी, जिस दिन रिसीवेबल दिखाया उसी दिन ले लेगी, बैलेंस पेमेंट बाद में भले ले ले। तो TCS तभी ले लेना है जब आपने रिसीव करा, जो रिसीवेबल या रिसीव विचेवर जो भी अर्ली हो रहा है उसी समय आप एंट्री कर लेंगे TCS की, ठीक है।
मोटर व्हीकल के केस में TCS की एंट्री कब होगी? At the time of sale. In the case of sale of motor vehicle TCS shall be collected at the time of receipt of consideration. अब ऐसा क्यों है? एक बात बताइए, आप शोरूम में कार देखने जाते हो, ठीक है, आप बोलते हो मुझे कार पसंद आ गई, तो क्या वो अपने यहाँ रिसीवेबल की एंट्री मार देगा क्या कि अब पैसा रिसीव होना है, अब ये कार खरीदेगा ही? ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है, वो सीधे रिसीव होती है तभी वो एंट्री मारता है। Are you getting my point? Receivable पे नहीं। हाँ, आप कहेंगे सर अगर उधार में भी दे दिया है car, rarest of the rare case होता है, तो उधार में भी दे दिया है तो भी कोई टेंशन की बात नहीं है, जब वो रिसीव करेगा पैसा तभी TCS की एंट्री मारेगा। कार के केस में जब पैसा रिसीव होगा तभी TCS की एंट्री होगी, यही बोल रहा है, ठीक है। अच्छा एक बात बताइए, जैसे मान लीजिए मैं कहता हूं ये मैं सेक्शन 206C, अ, 206C(1H की प्रोविजन की बात कर रहा हूं। सेलर जो है उसका लास्ट ईयर टर्नओवर था 20 करोड़, ठीक है, बायर का लास्ट ईयर टर्नओवर था 2 करोड़। अब सेलर ने इनवॉइस किया है 50 लाख प्लस GST 18%, कोई माल बेचा है 18% GST वाला है, 9 लाख रुपए ये हो गया 59 लाख, ठीक है। अब बात ये आती है कि अब यहाँ पे TCS किसको कलेक्ट करना है? TCS कलेक्ट करना है ऑन रिसिप्ट ऑफ पेमेंट, जब वो पेमेंट रिसीव करेगा तो उसको TCS भी कलेक्ट करनी है। कितने पे कलेक्ट करेगा TCS? क्योंकि जैसे टीडीएस के समय मैंने बताया था ना कि टीडीएस काटा जाता है इस वाले अमाउंट पे, ऐसा कुछ बताया था ना उस समय, तो यही मैं जानना चाहता हूं कि वो TCS कितने पे कलेक्ट करेगा। वो TCS कलेक्ट करेगा 59 लाख पे, 59 लाख इंटू 0.1%, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये वाला सेक्शन जो वैसे भी ये इनवॉइसिंग की बात तो कर ही नहीं रहा है ना, ये तो सीधे पेमेंट की बात करता है कि अगर आप 50 लाख रुपए से ज्यादा पे कर रहे हैं तो आप टीडीएस काटिए 50 लाख के ऊपर जितना पे कर रहे हैं, ठीक है। तो वो सामने वाले को अगर आप 50 लाख रुपए से ऊपर कलेक्ट कर रहे हैं, सेलर से ये बोला जा रहा है कि अगर आप 50 लाख रुपए से ऊपर ले रहे हैं, अरे तो ले कौन सा अमाउंट रहे हैं, लेते तो हम पूरा GST से मिला के है ना, जो आप पेमेंट ले रहे हैं उसकी बात कर रहा है, राइट। तो इसलिए पूरे 59 लाख पे 0.1% है, नोट कर लीजिए इस बात को भी।
ठीक है, this is on the amount collected. ठीक है, अब सिंस आपको ये बात समझ में आ गई है तो हम वापस से जाएंगे, आपको यहां पे भी समझाने की कोशिश करेंगे कि ये बात कई जगह थी, मैंने जोर नहीं दिया क्योंकि मैंने सोचा एक बार में ही सारी बात करते। अमाउंट कलेक्टेड, ठीक है, तो अमाउंट कलेक्टेड क्या चीज है? By the authorised dealer. Amount collected is the, यहां पे कोई इनवॉइसिंग थोड़ी ना है, लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि जो ये जो Authorised Dealer है ना, ये अपना कुछ कमीशन वगैरह भी लेता है। अरे ऐसे ही थोड़ी ना भेज देगा, 7 लाख रुपए आप देंगे, 7 लाख रुपए सीधे भेज देगा, तो ये कमाएगा क्या? तो ये कुछ पैसा कमीशन का भी ले रहा है आपसे। तो जितना पैसा कलेक्ट कर रहा है ना, पूरा कमीशन वमीशन मिला के, अच्छा होता क्या है आपको पूरा बताता हूं। देखिए Authorised Dealer कैसे आपसे पेमेंट लेता है, आपको समझना पड़ेगा ये बात। मैं चाहता तो निकल जाता एकदम यहाँ पे, ठीक है ना, तो एग्जाम में इतनी बात करेगा आपसे, सीधे बोलेगा Authorised Dealer 8 लाख रुपए की पेमेंट लिया है भेजने के लिए, कमीशन की बात ही नहीं करेगा। लेकिन प्रैक्टिकल लाइफ में आप क्या करेंगे, कैसे करेंगे, आपको पता होना चाहिए। Authorised Dealer को आपने दिया 10 लाख रुपया, 10 lakh rupees for transfer to foreign. तो अब ये पेमेंट आपसे कैसे लेगा? 10 लाख रुपया प्लस कहेगा मेरा कमीशन दो, मान लीजिए इसका कमीशन बनता है 10,000 रुपया। अब इस कमीशन पे GST लगेगा क्योंकि ये एक सर्विस है, 18% GST हो जाएगा, अठारह परसेंट, अठारह सौ रुपया GST हो जाएगा। 10 लाख रुपया पे GST नहीं लगेगा क्योंकि ये तो पैसा लिया और दिया, ये कोई सर्विस नहीं है। इस 10 लाख रुपए को पहचाने का ये जो सर्विस दे रहा है वो उसका 10,000 रुपए ले रहा है। तो सर्विसेज पे टैक्स लगता है या गुड्स पे टैक्स लगता है? सर्विस क्या है? सर्विस ये है पहुंचाने की सर्विस 10,000 रुपए की, ठीक है, पहुंचाने की सर्विस 10,000 रुपए, इस पे GST लग गया 1800 रुपया। तो ये टोटल पैसा लेगा 10,11,800 रुपया। अब प्रश्न ये उठता है कि ये जो अमाउंट आपने सीखा था, जो परसेंटेज आपने सीखा था, वो अप्लाई किस पे होगा? इस पे नहीं, इस पे। क्लियर है? अमाउंट कलेक्टेड यहां मैंने हाईलाइट कर दिया, ठीक है। और इस वाले में क्या है, ये जैसा two one, ए, one hundred ninety four Q में लिखा हुआ है उसी का रिवर्स है ये। तो आपको भी समझना होगा कि यहां पे किस पे, पे लगता है, पेमेंट रिसीव्ड पे, या फिर हम सीधे यहां पे भी लिख दें क्या अमाउंट कलेक्टेड, सेम वर्ड लिख देते हैं यहां पे भी अमाउंट कलेक्टेड। तो जितना GST मिला के आ रहा है उस पे लगेगा। तो ये थी बच्चों TCS की पूरी कहानी, राइट। तो अब बस अगली क्लास में आइए हमारे साथ, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम करते हैं और कुछ एमसीक्यूज करेंगे। तो आज की क्लास को यहीं पे समाप्त करते हैं।